A very good morning to all of you दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का Education Key86 में। चैनल पे नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Navodaya Vidyalaya Samiti की तरफ से आपके लिए फॉर्म ओपन हो चुका है, यानी कि ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करने का लिंक एक्टिवेट हो चुका है कल, यानी कि शनिवार 2 जुलाई को। एनवीएस की इस recruitment में आपको TGT, PGT और Principal के साथ साथ अन्य शिक्षकों की बहाली की प्रक्रिया भी चलाई जा रही है। तो देश भर के लिए ये नियुक्ति की प्रक्रिया निकाली गई है कुल 1616 पदों के लिए, एक से लेकर आठवीं कक्षा तक और आठवीं से लेकर नौवीं से लेकर बारहवीं कक्षा तक के छात्रों की जो शिक्षकों की यहाँ पे नियुक्ति होने जा रही है, जिसके लिए आपको एक सीबीटी टेस्ट देना होगा। क्या है eligibility क्राइटेरिया, कितने पदों के लिए किस जोन में कितने पदों की वैकेंसी निकाली गई है, इन सब का विवरण देंगे स्टेप बाय स्टेप और कैटेगरी वाइज कि किस कैटेगरी के छात्रों के लिए कितना यहाँ पे सीट वैकेंट है। तो सीधे लिए चलते हैं आपको इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे, बट उससे पहले आप इसका जो है होम पेज देख लीजिए, इसका ऑफिशियल वेबसाइट का, और यहाँ से आप जाके इसके recruitment वाले सेक्शन से या डायरेक्ट recruitment ड्राइव पे क्लिक कर लीजिएगा, जहां से आप इसके अप्लाई करने वाले पेज पे आप आ जाएंगे। ठीक है, यहाँ से आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म भी भर सकते हैं। बहुत ही आसान सा फॉर्म है, आप इसको विद इन टेन मिनट में अपना सारा डिटेल भर के इसको फिलअप भी कर सकते हैं, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। मैं इसकी नोटिफिकेशन को यहाँ से डाउनलोड कर लिया हूँ और डाउनलोड करने के बाद मैं आपको बता दूं कि ये ऑल इंडिया वैकेंसी है शिक्षक भर्ती को लेकर, जहां पे TGT, PGT, Principal के अलावा कुछ अन्य शिक्षकों की बहाली की प्रक्रिया भी दी जा रही है। जिसके आपको बता दें कि एनवीएस का जो हेडक्वार्टर है वो नोएडा उत्तर प्रदेश में है, बट इसके कुछ रीजनल ऑफिसेज भी हैं, जैसे कि भोपाल, चंडीगढ़, हैदराबाद, जयपुर, लखनऊ और पटना, पुणे, शिलोंग की जगहों पे। और इसके अलावा जो है छह सौ उनचास जवाहर नवोदय विद्यालय जो है ये फंक्शनल पे है, मतलब कि ये कार्यरत है। और स्टेट ऑफ तमिलनाडु में भी इसका एक सेंटर है जहां पे आपको ये सर्विस प्रोवाइड कर सकते हैं, मतलब कि आपको जाना पड़ेगा वहां जॉब करना है, है ना। तो इन सभी जगहों पे भी आपका हो सकता है, या नवोदय विद्यालय जहां भी है आपको वहां पे अपना जॉब करने जाना पड़ सकता है। तो ऑल इंडिया वैकेंसी को मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि यहाँ पे हर एक राज्य से छात्र इसको लिए आवेदन कर सकता है। Candidate may be posted anywhere in India, यहाँ पे साफ साफ चीजें लिख दी गई हैं, है ना। In India initial position on the selection of the request for the change और द स्टेशन रीजन, है ना। तो ये ध्यान रखिएगा, आपके रिक्वेस्ट पे भी आपका हो सकता है कि जो है सेंटर चेंज भी कर दिया जाए, ज़्यादा अगर आपको दिक्कत हुई, बट आपका यहाँ पे सिलेक्शन होना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। अब मैं आपको बता दूं कि इसके लिए जो Principal का पोस्ट है वो ज़्यादा नहीं है, 12 पोस्ट ही है टोटल यहाँ पे, है ना, जिसके लिए कि आप छात्र यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं Principal के पोस्ट के लिए, जिसमें कि जनरल कैटेगरी में 7, ईडब्ल्यूएस के लिए 1, ओबीसी के लिए 3, एससी के लिए 1 है पोस्ट यहाँ पे, और एक ओएच कोटे के लिए। तो यहाँ से ये जो है आपको 12 सीट है सिर्फ Principal के ग्रुप ए के पोस्ट को लेकर। पोस्ट ग्रेजुएट टीचर की बात करें, यानी कि जो PGT का पोस्ट होता है वो ग्रुप बी के तहत रखा गया है। तो कुल यहाँ पे सीटों की संख्या जो है तीन सौ संतानवे है, जो कि इंपॉर्टेंट है और ये एक बेहतरीन आपका आपके लिए है क्योंकि आपके सब्जेक्ट वाइज यहाँ पे सारी चीज़ें डिटेल में दी गई हैं। जिन भी छात्र का post graduation biology, chemistry, commerce, economics, English, geography, Hindi, history, math, physics, computer science में हो रखा है, पोस्ट ग्रेजुएशन की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है, आ, तो वो छात्र इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। कैटेगरी वाइज अपने सीट का एबिलिटी आप यहाँ से चेक कर सकते हैं और यहाँ पे इसके लिए भी आप आवेदन कर सकते हैं। जो भी छात्र यहाँ पे TGT के लिए आवेदन करेंगे उनके लिए टोटल सीट छह सौ तिरासी है। तो कुल मिला के यहाँ पे जो है 1616 पदों की ये टोटल विवरण दी गई है, आगे चल के मैं बताऊंगा। और जो TGT के लिए छात्र आवेदन करेंगे ये भी ग्रुप बी के पोस्ट हैं, इसमें इंग्लिश, हिंदी, मैथ, साइंस और सोशल स्टडी को लेकर ये वैकेंसीज दी गई हैं, जो कि टीचर्स यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। कुछ सीट यहाँ पे पीएच कैटेगरी से हैं। अच्छा, यहाँ पे ग्रुप बी में एक और पोस्ट है ट्रेन ग्रेजुएट टीचर, यानी कि TGT का ही ये अपडेट है और ये थर्ड लैंग्वेज को लेकर यहाँ पे दी गई है। सपोज मान लीजिए कि आप असम से हैं या, या फिर गुजरात से हैं या कर्नाटका से हैं या मल, मलयालम के क्षेत्रों से हैं या महाराष्ट्र के क्षेत्रों से हैं, तो आपको यहाँ पे जो है इनको एज ए सब्जेक्ट लेकर भी कुछ वैकेंसीज दी गई हैं, जो कि यहाँ पे लैंग्वेज को लेकर, थर्ड लैंग्वेज को लेकर 343 पदों की टोटल वैकेंसी है। तो इसको भी इंक्लूड करेंगे उस 1616 में, तो यहाँ पे कैलकुलेटिव करके बताया गया है। मिसलेनियस कैटेगरी ऑफ टीचर यानी कि एमसीटी के लिए भी एक वैकेंसी है जो ग्रुप बी के लिए है। अब ये मिसलेनियस जो सब्जेक्ट्स होते हैं जैसे कि म्यूजिक हो गया, आर्ट हो गया, पीटी मेल हो गया या पीटी फीमेल हो गया या लाइब्रेरियन की पोस्ट हो गए, तो इनके लिए कुल एक सौ इक्यासी पदों की ये विश्लेषण यहाँ पे की गई है एनवीएस में। तो यहाँ पे दोस्तों कुल अगर हम संख्या जोड़ें तो कुल 1616 पदों की टोटल वैकेंसी है, जिसके लिए कि आपको यहाँ पे वैकेंसी अपडेट की गई है। अब <clears throat> इनके पोस्ट कोड और eligibility क्राइटेरिया की हम चर्चा करते हैं थोड़ा सा। जैसे कि Principal का पोस्ट कोड एक दिया गया है, अगर आप फॉर्म भरेंगे तो ये पोस्ट कोड वहां पे मांगा जाएगा कि किस कोड के लिए आप आवेदन कर रहे हैं। जिनका pay scale लेवल 12 का है, बहुत ही अच्छा सैलरी स्केल है, मान के चलिए कि अस्सी हज़ार से उनकी स्टार्टिंग सैलरी होने वाली है, प्लस में अलाउंस वगैरह आपको मिलेगा। तो कुल मिला के लगभग यहाँ पे नब्बे से पंचानवे हजार रुपये तक की आपकी इन हैंड सैलरी आ सकती है। अपर age limit इसके लिए 50 साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ध्यान रखिएगा Principal के पोस्ट के लिए, जो कि 12 पदों की वैकेंसी है और लेवल 12 के तहत सेवन सीपीसी के तहत यहाँ पे आपको सैलरी प्रोवाइड की गई है। इसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात कर ले तो एकेडमिक जो है आपका दोस्तों होना चाहिए मास्टर डिग्री Principal के लिए विद द 50% एग्रीगेट, ठीक है, और बीएड कंप्लीट आपका होना चाहिए टीचिंग डिग्री को लेकर। एक्सपीरियंस की बात कर ले, चूंकि यहाँ पे Principal का पोस्ट है तो भाई लेवल 12 की सैलरी जब दी जा रही है तो person holding analogue post और post of principal in the central government, state government या फिर ऑटोनॉमस ऑर्गेनाइजेशन। तो ये ध्यान रखिएगा, इन सभी जगहों पे आपका या जो है एज ए वाइस Principal या फिर PGT लेक्चरर या फिर पर्सन हैविंग 15 ईयर एक्सपीरियंस होना जरूरी है, है ना। ये या या करके भी बताया गया है, यहाँ देखिएगा जो है आप इस सैलरी पे कार्य कर चुके हैं तो हम्म ये आपका एकेडमिक है, और या तो PGT में लेक्चरर का जॉब कर चुके हैं स्टेट या स्टेट या सेंट्रल गवर्नमेंट या ऑटोनॉमस बॉडी में, तो आपका इतना सैलरी होना चाहिए, तभी आप इस Principal के पोस्ट के लिए आप आवेदन कर सकते हैं। तो ये हो गया इनका eligibility क्राइटेरिया। ओके, यहाँ डिजायरेबल क्या है, तो देखिए जो भी छात्र यहाँ पे Principal के लिए आवेदन करेंगे एटलीस्ट तीन साल का एक्सपीरियंस उनका होना चाहिए as a house master of fully residential school, experience of working in fully residential CBSE affiliated government institute में, या फिर आपके पास प्रोफिशिएंसी होना चाहिए इंग्लिश और हिंदी का या रीजनल लैंग्वेजेस का, और वर्किंग जो नॉलेज है आपका कंप्यूटर का भी होना जरूरी है। तो ये डिजायरेबल है, ये आपका यहाँ पे होगा तो भी ठीक है और नहीं होगा तो भी आप ऊपर वाले क्राइटेरिया को फुलफिल करते हैं तो आवेदन करिए यहाँ पे, ठीक है। एसेंशियल नहीं बोला गया, डिजायरेबल है ये। ओके, जो दूसरा पोस्ट है for the post graduate teacher को लेकर, ये सारे पोस्ट कोड हैं उनके, इस पोस्ट कोड को नोट कर लीजिएगा, उसके बाद आवेदन कीजिएगा अपना जो सब्जेक्ट है उसको चूज करके, ठीक है। यहाँ पे लेवल एट के पे मैट्रिक्स के तहत इनको सैंतालीस हजार छह सौ की सैलरी स्केल दी गई है। चालीस साल से एज क्राइटेरिया इनका ऊपर नहीं होना चाहिए। अब बात होगी यहाँ पे क्वालिफिकेशन की, तो दो साल का इंटीग्रेटेड पोस्ट ग्रेजुएट कोर्स आपका होना चाहिए किसी भी रीजनल कॉलेज या एजुकेशन एनसीईआरटी पे और या एनसीटीई के तहत आपका जो है ये यूनिवर्सिटी जो है रिकॉग्नाइज होना चाहिए और पचास परसेंट मार्क्स आपके होना चाहिए। तो ये है, और साथ में बीएड डिग्री तो भाई जरूरी है यहाँ पे, बट अब आपको पोस्ट ग्रेजुएट में PGT के लिए बोला गया है कि BEd degree is not required for the candidate who have undergone four year integrated degree. जिसने चार साल का इंटीग्रेटेड डिग्री किया है उनको बीएड की जरूरत नहीं है। बीएड की डिग्री दो साल की होती है, बट जो चार साल का इंटीग्रेटेड डिग्री करते हैं जैसे कि विथ बीएससी बीएड या बीए बीएड, तो उनको ये जरूरत नहीं है। उनका जो है कॉलेज जो है एनसीटीई के तहत रिकॉग्नाइज होना चाहिए, और या फिर जो उनका कॉलेज है वो रीजनल कॉलेज एजुकेशनल एनसीईआरटी के तहत वैलिड होना चाहिए। तो ये ध्यान रखिएगा। यहाँ पे मास्टर डिग्री अगर रखे हैं फिफ्टी परसेंट के साथ तो भी आप आवेदन कर सकते हैं इन सभी पदों के लिए PGT में। तो आप ये एज ए सब्जेक्ट यहाँ पे चेक कर सकते हैं कौन कौन से सब्जेक्ट में आपका क्वालिफिकेशन है PGT को लेकर, और ये इस तब आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। तो ये सारा डिटेल यहाँ से आपको मेंशन कर दिया गया है।
अब यहाँ पे जो डिजायरेबल क्वालिफिकेशन बोला गया कि एक्सपीरियंस अगर है तो आपको भाई प्रेफरेंस दिया जाएगा, एक्सपीरियंस है अगर रेसिडेंशियल स्कूल में तो भी आपको यहाँ पे प्रेफरेंस दिया जाएगा। नॉलेज ऑफ कंप्यूटर आप रखते हैं एप्लीकेशन का, देन यू कैन ऑल्सो मतलब प्रेफरेबल या फिर डिजायरेबल हैं तो इन सभी कोर्सेज को लेकर। बट इसेंशियल में यहाँ पे ध्यान रखेंगे बीएड का डिग्री और प्रोफिशिएंसी टीचिंग इन हिंदी और इंग्लिश मीडियम जो है आपको आना ज़रूरी है, ये इसेंशियल है यहाँ पे, है ना, ध्यान रखेंगे। और PGT के लिए दोस्तों अब आते हैं यहाँ पे PGT कंप्यूटर साइंस का जो क्वालिफिकेशन है 50% मांगा गया है। बीई बीटेक अगर आप हैं तो भी आप आवेदन कर सकते हैं, बीई बीटेक हैं आप पोस्ट ग्रेजुएट हैं तो भी आवेदन कर सकते हैं, एमएससी है कंप्यूटर साइंस से हैं तो भी आवेदन कर सकते हैं, या बीएससी है ग्रेजुएट एज ए तो बीसीए हैं तो भी आवेदन कर सकते हैं। ये सारी डिटेल यहाँ से दी गई है। या फिर आपके पास सर्टिफिकेशन है ओ लेवल, बी लेवल या डीओ का, एन आई एल एट का, देन यू कैन ऑल्सो आवेदन करेंगे यहाँ पे। और डिजायरेबल यहाँ पे बीएड की डिग्री होनी चाहिए, ध्यान रखिएगा। और जो कंप्यूटर साइंस वाले हैं छात्र या बीटेक का रखें उनको यहाँ पे बीएड की डिग्री की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। एटलीस्ट 50% मार्क्स उनका होना चाहिए aggregate in any of the following B और बीटेक, ठीक है, कंप्यूटर साइंस में। और ये रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी होना चाहिए, ध्यान रखेंगे। और जो डिप्लोमा कर रखे हैं कंप्यूटर साइंस में उनको भी यहाँ पे बीएड की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये हो गया यहाँ पे आपको इसकी क्वालिफिकेशन को लेकर सारा डिटेल। ये पोस्ट कोड है TGT को लेकर, यानी कि ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स को लेकर कोड नोट कर लीजिएगा, उसके बाद ही फॉर्म के लिए आवेदन करिएगा। और ये थर्ड लैंग्वेज को लेकर भी कोड दिया गया है, बट यहाँ पे इनका जो सैलरी स्केल है वो चौवालीस हज़ार नौ सौ से स्टार्टिंग होगी, पैंतीस साल से एज क्राइटेरिया ज़्यादा नहीं होना चाहिए। बाकी उनके रीजनल कॉलेजेस की जो, जो रीजनल कॉलेज में उनका फाइनल ईयर है वो कंप्लीट होना चाहिए विद द 50% मार्क्स, ये ध्यान रखेंगे। और तभी आप इधर आवेदन कर सकते हैं in regional languages, third language जो है यहाँ पे इनके लिए। ये सारे सब्जेक्ट्स दिए गए हैं, इन सभी सब्जेक्ट्स में आपका अगर आपका यहाँ पे क्वालिफिकेशन है then you can go apply for this post. तो ये सारा डिटेल हो गया यहाँ से दोस्तों क्वालिफिकेशन को लेकर। और इनका जो मिसलेनियस वाला जो वैकेंसी है मिसलेनियस टीचर्स का, उनका पोस्ट कोड दिया गया है। इसका जो सैलरी स्केल है ये भी चौवालीस हज़ार नौ सौ स्टार्टिंग है, पैंतीस हज़ार पैंतीस साल तक जो एज क्राइटेरिया उनका रखा गया है। क्वालिफिकेशन की बात कर ले जैसे एसेंशियल वालों का, जैसे कि म्यूजिक है तो 5 year study in music institution आपका होना चाहिए, गवर्नमेंट या स्टेट या सेंट्रल गवर्नमेंट के तहत आपका ये जो कॉलेज होना चाहिए। बैचलर डिग्री मांगा गया है म्यूजिक में, तो ये ध्यान रखिएगा। Higher secondary with any of the following, जैसे कि संगीत विशारद होता है उसका एग्जाम दिए हैं, गंधर्व महाविद्यालय मंडल बॉम्बे में है जो वहाँ से अपने अपने ग्रेजुएशन किए हैं, तो इन सभी कॉलेजेस का नाम यहाँ पे मेंशन किया गया है इन सभी जगहों का, तो ये देख लीजिएगा आप लोग। यहाँ पे अगर आपका हायर सेकेंडरी या सीनियर सेकेंडरी आपने किया है इनमें से तो ठीक है। और डिजायरेबल क्वालिफिकेशन यहाँ पे वर्किंग नॉलेज मांगा गया है इंग्लिश और हिंदी का, और एक्सपीरियंस होना भी चाहिए यहाँ पे, और वर्किंग नॉलेज होना चाहिए कंप्यूटर का भी। तो ये सारा डिटेल अगर आपके पास है तो आप आवेदन करेंगे इसके लिए एसेंशियल क्वालिफिकेशन को लेकर। आर्ट्स के लिए भी सेम एज it is है, चार साल का, लेकिन यहाँ पे मांगा गया है डिप्लोमा का डिग्री आपका, ठीक है, जो कि आप छात्र इसके लिए आवेदन करेंगे। जैसे कि बी आर्ट होता है, है ना, जिसमें कि बी आर्ट में आप लोग आवेदन करते हैं, तो ग्रेजुएट लेवल पे ही ये वैकेंसी है। बीएड लेकिन थोड़ा सा ध्यान रखिए आपका होना चाहिए यहाँ पे, BEd degree in fine art है ना, तो उसको आपके पास डिग्री है तो आप इधर आवेदन जरूर कर लीजिएगा। पीईटी मेल को लेकर बैचलर डिग्री आपका होना चाहिए Physical Education को लेकर, और लाइब्रेरियन के लिए लाइब्रेरी साइंस में आपका डिग्री होना चाहिए, तभी आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। वन ईयर का डिप्लोमा लाइब्रेरियन है आपके पास तो भी आप आवेदन करेंगे यहाँ पे। और वर्किंग नॉलेज होना चाहिए इंग्लिश और हिंदी का, रीजनल लैंग्वेज का भी यहाँ पे महत्व दिया गया है। एक्सपीरियंस होना चाहिए रेसिडेंशियल स्कूल का आपके पास लाइब्रेरियन का, और नॉलेज ऑफ कंप्यूटर भी आपके पास होना ज़रूरी है। और यहाँ भी आपके लिए जो वर्किंग नॉलेज है इंग्लिश और हिंदी में होना चाहिए रीजनल लैंग्वेज के साथ। Experience working in the residential school का भी होना चाहिए, और diploma in national institute in sports में भी आपका क्वालिफिकेशन मांगा गया है। ये पीईटी मेल को लेकर पीईटी फीमेल को लेकर है, ठीक है। बट ध्यान रखेंगे आप लोग यहाँ पे ये डिजायरेबल है, है ना, ये नहीं भी होगा तो ये एटलीस्ट आपके पास जो है होना चाहिए, तो आप इधर आवेदन कर सकते हैं। डिजायरेबल वाला पार्ट अगर नहीं भी है तो कंसिडर किया जाएगा, बट अगर है तो आपको यहाँ पे प्रेफरेंस दिया जाएगा। एज रिलेशन यहाँ पे कैटेगरी वाइज आपको दिया जाएगा, जिस भी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं as for the government rule. और यहाँ पे कट ऑफ डेट जो है आपका मेंशन किया गया है, जिस दिन से आपका फॉर्म निकाला गया है, यानी कि एक जुलाई से और लेकर आपको सत्ताईस जुलाई के पहले का जो है आपका होना चाहिए कि एज क्वालिफाई करें आप उसमें, है ना, जो ये भी एज। वैसे तो एज बहुत दिया गया है यहाँ पे, आप आवेदन कर सकते हैं। ये सारे सेंटर्स हैं, जिन सिटी जिन स्टेट में आपके ये सेंटर्स चॉइस करने होंगे आपको फॉर्म भरते समय, कहाँ पे सेंटर्स देना है, जिस भी स्टेट से आप अपने स्टेट का ही सेंटर दीजिएगा ताकि एग्जाम देने में आपको ज़्यादा परेशानी ना हो। तो ये सारा डिटेल है, बट मैंने आपको स्टार्टिंग में बोला कि एक आपका टेस्ट होगा, सीबीटी टेस्ट होगा आपका यहाँ पे, जिसको कि आपको यहाँ पे Principal के पोस्ट के लिए तीन पार्ट में ये टेस्ट देना होगा आपको। जी हाँ, रीजनिंग का, न्यूमेरिकल एबिलिटी का दस क्वेश्चन होगा, दस मार्क्स का, जनरल अवेयरनेस का बीस क्वेश्चन बीस मार्क्स का, और लैंग्वेज जो आपका टेस्ट होगा इंग्लिश और हिंदी को लेकर बीस बीस नंबर, बीस मार्क्स का क्वेश्चन होगा, बीस नंबर बीस क्वेश्चन होंगे। इसके लिए आपको तीन घंटे का जो है आपको टाइम दिया जाएगा। फॉर्म को भरते हैं तो इसका फॉर्म आवेदन करने को लेकर ये अपडेट यहाँ से दिया जाएगा। ओके, यहाँ पे टेस्ट होगा आपका पार्ट फोर, जो कि आपके एकेडमिक को लेकर भी किया जाएगा और इसमें आपको 50 क्वेश्चन होंगे 50 मार्क्स के, और इसके लिए जो है आपका पूरा टोटल तीन घंटा ही समय है। और पार्ट फाइव में आपको फाइनेंस डिटेल syllabus से रिलेटेड जो है क्वेश्चन पूछे जाएंगे, 50 क्वेश्चन होंगे 50 मार्क्स के। तो ये हो गया डेढ़ सौ क्वेश्चन का पेपर, डेढ़ सौ मार्क्स का, तीन घंटे का ये टोटल टाइम रहेगा आपको इस एग्जाम को देने का, जो कि एज फॉर the Principal के लिए। PGT के लिए भी आपका सेम यहाँ पे है, चार छः पार्ट में एग्ज़ाम है, जिसमें कि देखिएगा यहाँ पे जनरल अवेयरनेस को लेकर दस क्वेश्चन होंगे, है ना। फिर उसके बाद रीजनिंग एबिलिटी को लेकर दस बीस क्वेश्चन होंगे और नॉलेज ऑफ आईसीटी को लेकर यहाँ पे दस क्वेश्चन होंगे, टीचिंग एप्टीट्यूड को लेकर दस क्वेश्चन होंगे। लेकिन जो भी आप सेक्टर से बिलोंग करते हैं, है ना, नॉलेज आपके डोमेन का होना चाहिए, ध्यान रखिएगा। वेबसाइट क्रिएट करना या फिर understanding the critical teaching based question जो दिए जाते हैं उनका आंसर करना, तो इस तरह से अस्सी क्वेश्चन होंगे अस्सी मार्क्स के, ठीक है। तो ये ध्यान रखेंगे, यहाँ से आप छात्र इसको इसका टेस्ट, टेस्ट देंगे। एक सौ तीस क्वेश्चन होंगे एक सौ तीस नंबर के। यहाँ पे भी आपको जो टाइम दिया जाएगा तीन घंटे का दिया जाएगा। ओके, इसी तरह से अब आपका जो PGT का है उसके लिए भी तीन घंटे का ये टेस्ट होगा और आपको सब्जेक्ट वाइज यहाँ पे आपको अपना एग्जाम देना होगा। फॉर्म को कैसे भरना है एक वीडियो में बना के बता दूंगा, लेकिन फॉर्म भरने का फीस जान लीजिए, दो हज़ार रुपये Principal के लिए, PGT के लिए अठारह सौ रुपये और TGT के लिए यहाँ पे पंद्रह सौ रुपये फीस चार्ज लिया जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो ये ध्यान रखेंगे, यहाँ से फीस चार्ज अपडेट कर दिया गया है। फिर भी अगर आपके कोई डाउट लगते हैं, आपको यहाँ से कोई भी जानकारी चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर पूछ लेंगे। जय हिंद।